Hey everyone, welcome to Study IAS और मैं हूं आपका दोस्त, आपका एजुकेटर अमन शर्मा। आज हम लोग डिस्कशन में लेने वाले हैं इंडिया के फ्लैग कोड रूल्स, जो कि आपके UPSC, CSE, EPFO, SSC और BANK EXAMINATION के लिए सुप्रीम इंपॉर्टेंट है। बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। दोस्तों, Unacademy का एक ऑफर चल रहा है, I dream UPSC offer, जहां पर अगर आप 18th August तक Unacademy का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको एक तो एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल रहे हैं सब्सक्रिप्शन पे, और एक्स्ट्रा डिस्काउंट लेने के लिए जो डिस्काउंट कोड है या referral code है वो है आपके लिए STUDY IAS। आप इस कोड का इस्तेमाल करोगे, आपको मिलेगा एक्स्ट्रा डिस्काउंट। ऑप्शनल कार्निवल चल रहा है जो कि 18th August से स्टार्ट हो रहा है। New batches are starting for optional. Ultimate test series आपको मुफ्त में मिल रही है एक साल के सब्सक्रिप्शन के साथ, या अगर आप कॉम्बो सब्सक्रिप्शन लेते हो तो भी। तो वन सब्सक्रिप्शन क्रैक it all, जो कि अब आपके लिए सिर्फ 57.5 थाउजेंड रुपीज़ के अंदर अवेलेबल है। And you need to use the discount code that is STUDYIAS। बाकी सारी डिटेल्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर भी मिल जाएंगी। अगर आप एक साल का सब्सक्रिप्शन लेते हो तो वो एक साल तक के लिए नहीं, बल्कि आप लोगों के लिए मेंस 2022 और मेंस 2023 तक के लिए आप वैलिड रहेगा। तो आप मतलब एक साल का सब्सक्रिप्शन अगर लेते हैं तो वो ऑन एन अप्रॉक्स आपके लिए 1.5 साल का सब्सक्रिप्शन बनने वाला है। 2 साल का अगर आप लोगों ने सब्सक्रिप्शन लिया है and you are not satisfied with your preparation, we will give you 1 year free subscription. So do not forget that new batches are starting, you need to enroll it now. चलिए शुरू करते हैं अपने आज के सेशन को। हम लोग बात करने वाले हैं फ्लैग कोड के बारे में। ऑन 15th August 2021 हम लोगों ने 75th independence day के रूप में सेलिब्रेट किया। हर साल की तरह हमारे प्रधानमंत्री जी ने हमारा नेशनल फ्लैग होस्ट किया रेड फोर्ट के ऊपर। पर हमारे लिए यहाँ पे जानना इम्पोर्टेंट है हमारे नेशनल फ्लैग के बारे में, है ना। कुछ चीज़ें हमारे लिए जानना इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो हम लोगों ने हमारा जो नेशनल फ्लैग है उसको कैसे अडॉप्ट किया, उसकी कहानी समझते हैं। सबसे पहले 1906 के अंदर first national flag which consisted of 3 horizontal stripes of red, yellow and green, उसको होस्ट किया गया था 7 August 1906 को Parsi Bagan square, lower circular road, Calcutta के अंदर। 1921 में फ्रीडम फाइटर पिंगाली वेंकैया जी महात्मा गांधी जी से मिले और उन्होंने फ्लैग का नया डिज़ाइन पेश किया जिसके अंदर 2 लाल और एक हरे बैंड की रेखा थी। 1931 के अंदर काफ़ी सारे चेंज होते रहे हमारे ट्राई कलर के अंदर, और फिर एक नेशनल फ्लैग कांग्रेस कमेटी ने अडॉप्ट किया इन कराची 1931। गाइज आपको याद होगा ये वही पर्टिकुलर सिनेरियो है जब 1929 के अंदर पूर्ण स्वराज का हम लोगों ने मुद्दा उठाया जवाहरलाल नेहरू जी ने, और रावी नदी के किनारे हम लोगों ने अपना तिरंगा लहराया था। 1947 Indian flag was adopted.
इंडियन फ्लैग को अडॉप्ट किया गया जिस तरीके से हम लोगों को आज दिखाई देता है। और कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की मीटिंग हुई 22 जुलाई 1947 को। गाइज एक चीज़ और याद रखना कि हम लोग अपनी इंडिपेंडेंस 15 August 1947 को बनाते हैं, बट उससे लगभग एक महीना पहले जुलाई 22, 1947 को हम लोगों ने हमारा नेशनल फ्लैग अडॉप्ट कर लिया था। नो गाइस, हमारे नेशनल फ्लैग को कौन कौन से रूल्स गवर्न करते हैं? देखो, सबसे पहले है the emblem and names prevention of improper use act of 1950। तो इस एक्ट के अंदर क्या होता है, ये रेस्ट्रिक्ट करता है कि नेशनल फ्लैग या कोई भी कोट ऑफ आर्म्स जिसका इस्तेमाल भारत सरकार के डिपार्टमेंट्स करते हैं, या हमारे राष्ट्रपति या गवर्नर की जो ऑफिशियल सील है उसका कभी भी गलत इस्तेमाल नहीं होगा। या पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन है महात्मा गांधी की या हमारे प्रधानमंत्री की या अशोक चक्र को कोई भी यूज़ नहीं कर सकता है। मतलब जिन लोगों को इसका ऑथराइजेशन दिया है सिर्फ वही लोग इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके साथ साथ we have the prevention of insult to national honours act 1971। ना ये जो ऑनर्स एक्ट है ये प्रोहिबिट करता है कि किसी भी तरीके से कोई भी व्यक्ति इंसल्ट नहीं करेगा हमारे नेशनल सिंबल्स को, जिसके अंदर नेशनल फ्लैग है, हमारा संविधान है, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है, नेशनल एंथम है या हमारे मैप्स हैं। कोई भी व्यक्ति अगर इन सब चीज़ों में पाया जाता है, कोई भी ऑफेंस करता हुआ पाया जाता है, उसको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। वो कोई कंटेस्ट नहीं लड़ सकता election to the parliament as well as state legislature for 6 years। तो 6 साल तक कोई भी चुनाव नहीं लड़ सकता अगर वो नेशनल फ्लैग को इंसल्ट करता है, संविधान को इंसल्ट करता है या हमारे नेशनल एंथम को भी इंसल्ट करता है। हमारे देश में है फ्लैग कोड रूल्स 2002 के अंदर ये रूल्स आए थे, जिसके अंदर अलाउ किया गया unrestricted display of tri colour, कि कोई भी व्यक्ति ट्राई कलर को डिस्प्ले करवा सकता है। बट उसको एक चीज़ का याद रखना है कि किसी भी तरीके से ट्राई कलर का हमारा ऑनर, उसकी डिग्निटी के ऊपर कोई इम्पैक्ट ना हो। जो हमारे फ्लैग कोड आए उन्होंने जो पुराने रूल्स हैं उनको ऐसा नहीं किया कि उनको हटा दिया, उनको रिप्लेस कर दिया, नहीं, बल्कि उनको और भी ज़्यादा कोडिफाई कर दिया। ठीक है, मेन एफर्ट ये था कि जो पुराने लॉज हैं, कन्वेंशन है, प्रैक्टिसेस हैं, उनको और बेहतर तरीके से सबके सामने लेकर आया जा सके। तो क्या किया कि 3 हिस्सों में डिवाइड कर दिया। पहला, एक general description of the tri colour, दूसरा रूल्स कि ट्राई कलर को पब्लिक में, प्राइवेट बॉडीज़ में, एजुकेशन इंस्टीट्यूट कैसे शो करेंगे, और तीसरा वो रूल्स जिनको गवर्नमेंट या गवर्नमेंट बॉडीज़ अबाइड करेंगी। इसके अंदर ये भी लिखा हुआ है कि ट्राई कलर का इस्तेमाल किसी भी कमर्शियल पर्पज़ के लिए नहीं किया जा सकता and it can not be dipped in salute to any person और थिंग। मोरओवर, जो हमारा ट्राई कलर है, जो हमारा नेशनल फ्लैग है, उसका इस्तेमाल कोई भी व्यक्ति डेकोरेशन पर्पज़ के लिए भी नहीं करेगा। ऑफिशियल डिस्प्ले के लिए सिर्फ और सिर्फ जो फ्लैग्स हैं जो कि उस स्पेसिफिकेशन द्वारा ही बनाए गए हैं, जो कि bureau of Indian standard follow कर रहे हैं, उन्हीं का ही इस्तेमाल किया जा सकता है।
Now being the citizen of India guys, आपके पास कुछ फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं जो कि पार्ट 4A के अंदर मेंशन है। Part 4A 42nd constitution amendment act 1976 Swaran Singh committee की रिकमेंडेशन के आधार पे हम लोगों ने हमारी फंडामेंटल ड्यूटीज़ बनाई। तो इनिशियली 10 थी, बट बाद में एक और एड ऑन की गई। पार्ट 4A के अंदर एक ही आर्टिकल है, आर्टिकल 51A, जिसके अंदर अब टोटल 11 फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं। Now according to the article 51A subsection A, यहाँ पर हर एक नागरिक की ड्यूटी है कि वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन, हमारे आइडियाज़, हमारे इंस्टीट्यूशन, हमारे नेशनल फ्लैग और नेशनल एंथम को अबाइड करेगा, उनको रिस्पेक्ट करेगा, उनकी डिग्निटी मेंटेन करेगा। So this was all for flag codes of India. उम्मीद करता हूँ ये वाली वीडियो आप लोगों के लिए बहुत नॉलेजेबल रही होगी। Do not forget to like, share and subscribe and watch our other videos जो कि आप लोग राइट हैंड वाले सेक्शन में देख पा रहे होंगे। So love and peace from my side. Thank you for having me here guys and have a great day ahead. Bye bye, take care.